Nailing और Hammering. उद्देश्य, हम इस पाठ में Nailing और Hammering के विषय में सीखेंगे। इमारतों के निर्माण के समय कील की सहायता से लकड़ी के दो टुकड़े को जोड़ने की प्रक्रिया को Nailing कहते हैं। कील धातु से बनी हुई वो वस्तु है जो ऊपर से सपाट और नीचे से नुकीली होती है। नुकीले हिस्से को आसानी से वस्तुओं में घुसाने और उन्हें एक साथ जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये एक सपाट सिरे वाले हथौड़े, वायवीय बंदूकों इत्यादि के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है। ये लकड़ी को आकार देने और खिड़कियों, छतों, दरवाजों इत्यादि को अंतिम रूप देने में इस्तेमाल किया जाता है। कीलें दो डी से 20 डी के विभिन्न नाप में आती है। नाप कील की लंबाई और चौड़ाई को दर्शाता है। कील को सावधानी से कैसे इस्तेमाल किया जाए। किसी भी वस्तु को जोड़ने के लिए उपयुक्त कील लेकर उसे हथौड़े से ठोककर वस्तु में डालें। उसे और अंदर डालने के लिए मुक्का मार सकते हैं या सेट का उपयोग कर सकते हैं। टुकाई, कीलें ठोकने या ढीली करने या धातु की वस्तुओं को आकार देने की प्रक्रिया को Hammering कहते हैं। किसी वस्तु के भार को आंकने के बाद ही उसके इस्तेमाल का फैसला किया जा सकता है। सारांश, अब आप कील ठोकना और टुकाई के बारे में जान गए हैं। आशा है कि आपको पाठ का आनंद आया। धन्यवाद।